नमस्कार दोस्तों and welcome back to your own channel. So दोस्तों, अगर आज हम अपनी मार्केट की बात करते हैं तो मार्केट पे आज हमने एक गैप अप ओपनिंग देखी थी और जब हमने मार्केट की क्लोजिंग देखी तो मार्केट बिल्कुल लोअर लेवल्स पे जाके क्लोज हुआ है। सो गाइस, ये पर्टिकुलर एक रिवर्सल का साइन है और यहाँ से हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि अब यहाँ से मार्केट एक रिवर्स ले सकती है। bank nifty और निफ्टी को कंपेयर करें, सो गाइस निफ्टी अभी भी पॉजिटिव है as compare to bank Nifty. तो हमें पर्टिकुलर जो ट्रेड लेकर फोकस करना है वो bank nifty में फोकस करना है अगर आप शॉर्ट साइड में जाना चाहते हैं, क्योंकि गाइस अब हमें क्या करना है, अब हमें सेल ऑन राइस को देख के काम करना है। क्योंकि मैं आपको अपनी पिछली वीडियोस में भी बता चुका हूँ, जो मैं ये वीडियो हर दिन अपलोड करता हूँ आप लोगों के लिए update to same. So guys उस पर मैं आपको बता चुका हूँ कि ये पर्टिकुलर एक रेंज के अंदर निफ्टी bank nifty काम कर रहा है, जो कि 9200 से लेके 9400 का जो रेंज है एग्जैक्ट उस पर निफ्टी काम कर रहा है। आज हमने 9400 का टॉप देखा, वहां से नीचे आया और 9200 का लो देखा। सो गाइस अभी भी उसने अपने 9200 के लो को ब्रेक नहीं करा है निफ्टी ने। कैसे निफ्टी bank nifty को ट्रेड करना है, क्या targets क्या stop loss होने चाहिए, वो मैं आपको आगे इस वीडियो में आगे बताता हूँ। सो गाइस उसी के साथ सबसे पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट अपडेट देना चाहूँगा, जो कि पर्टिकुलर जो मेरे मेंबर्स हैं उन लोगों ने जो मेरा ऑनलाइन क्लास जो ज्वाइन कर रहे हैं कल के लिए, मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ। मेरे पास बहुत से लोगों के मैसेजेस आए और मैंने उन लोगों को बता दिया था मेल के थ्रू, क्योंकि गाइस आप लोगों को मेल के थ्रू ही सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड होगी। जो भी 60 लोगों ने हमारे पर्टिकुलर जो हमने आप लोगों के लिए वीडियो अपलोड करी थी, बताया कि, कि हम आप लोगों को लाइव ट्रेनिंग देंगे मार्केट के अंदर और वो भी जूम के थ्रू। सो गाइस वो कल से ट्रेनिंग स्टार्ट हो रही है, तो जिन जिन लोगों ने वो फॉर्म भरा है, जो भी फॉर्म आप लोगों को दे रखा था, कम से कम 50-60 लोगों ने भर चुका है। तो गाइस उन लोगों को मेल आईडी जो है उनकी खुद की मेल आईडी है, जिस मेल, मेल आईडी में उन्होंने फॉर्म फिल करा है, गाइस उसी एग्जैक्ट मेल आईडी पे आप लोगों को उस मीटिंग का आईडी दे रखा है और पासवर्ड दे रखा है और एक लिंक दे रखा है। तो यानी कि आप लोगों को कल क्या करना है, आठ बज के साढ़े आठ बजे और आठ बज के चालीस मिनट, ये दस मिनट का आपको टाइम दिया जाएगा, साढ़े आठ से लेके आठ बज के चालीस मिनट। इस टाइम पे आप उस पर्टिकुलर मेल पे जाके आपका जो मेल है उस पे लिंक को क्लिक करिए और लिंक को क्लिक करने के बाद आपके पास एक सेटअप ओपन हो जाएगा और वहाँ पर आपको जो आईडी दे रखी है मेल में उस आईडी को डालना है और पासवर्ड डालना है। तो वो जैसे ही डालेंगे आप हमारे पर्टिकुलर स्क्रीन के सामने शो कर जाएंगे और फिर वहाँ से हम अपनी लाइव ट्रेनिंग सेशन को स्टार्ट कर सकते हैं और मार्केट में देखेंगे कि क्या तरीके से हमें कल के टाइम के ट्रेड लेना है। सो, वहाँ पर सारी अपडेट्स आपको अपने मेल के थ्रू मिल जाएगी। कोई भी प्रॉब्लम आती है आपको, या अगर आपको मेल नहीं मिलता, कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आपको वहाँ पर मेल पे ही आपको नंबर दे रखा है। अगर आप लॉग इन नहीं कर पाते हैं अपनी मेल मीटिंग आईडी डाल के या पासवर्ड डाल के, तो आपको नीचे नंबर दे रखा है। अब हमें वहाँ पर व्हाट्सएप छोड़ सकते हैं, हम आप लोगों की रिक्वेस्ट को देखेंगे और समझेंगे आपको क्या प्रॉब्लम आ रही है।
सो गाइज, जो लोग भी एंड्रॉयड या अपने आईओएस फ़ोन के थ्रू वो पर्टिकुलर हमारे लाइव सेशन को देखेंगे तो उनसे ये कहा जाता है कि वो जूम ऐप को अभी डाउनलोड करके रख लीजिए कि बाद में आपको दिक्कत ना है। और आपको रजिस्ट्रेशन करने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप लोग हमारे थ्रू ज्वाइन हो रहे हैं, तो आप लोगों को रजिस्ट्रेशन करने की कोई ज़रूरत नहीं होगी। सो गाइस, इसी वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सो गाइस, सबसे पहले बढ़ते हैं कल मार्केट में हमें क्या ट्रेड लेना है, पर्टिकुलर किस तरीके से कौन से स्टॉक्स में हम ट्रेड लेकर काम करें, और options strategy की तरफ भी बढ़ेंगे, कौन सा ऑप्शन आपको लेकर चलना है। सबसे पहला ट्रेड होगा गाइस IRCTC। पर्टिकुलर गाइस इसने पेनेंट पैटर्न का, बुलिश पेनेंट पैटर्न का ब्रेकआउट दिया है और ब्रेकआउट देने के बाद हमने क्या है कि ये आ, हमने ब्रेकआउट इसने प्रीवियस डे दे दिया था और उसके बाद आज ये गैप अप ओपनिंग हुई है। सो ये कंफर्मेशन मिल गई है कि एक पेनेंट पैटर्न का ब्रेकआउट हुआ है। तो यहाँ से गाइस ये पर्टिकुलर पैटर्न अगर सस्टेन करता है बारह सौ तीस रुपये का लेवल, अगर ये बारह सौ तीस रुपये का लेवल सस्टेन कर लेता है दो तीन दिन, तो हम एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं कि यहाँ से ये पंद्रह सौ, साढ़े पंद्रह सौ तक का लेवल भी दिखा सकता है। सो गाइस कल के लिए बाय है, थोड़ी सी बिड डिप मिले तो इसे बाय करिए। 1265 का stop loss होगा, ट्वेल्व, थर्टीन ट्वेंटी सिक्स, थर्टीन फिफ्टी तक के टारगेट हम एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं कि कल के कल intraday में ये 50 पॉइंट तक की रैली दिखा सकता है। AARTI IND, AARTI IND को शॉर्ट करने की सलाह है। पॉटिक अगर हम पर्टिकुलरली बात करें तो यार गाइस ये पर्टिकुलरली लॉन्ग टर्म के लिए बहुत बेस्ट स्टॉक है, बट हम इसे शॉर्ट टर्म पे अभी एक इसका सेल जनरेट हुआ है तो हम वेट कर रहे हैं कि ये कम से कम 900 या साढ़े आठ सौ रुपये के लेवल के आसपास आए तो हम इसे लॉन्ग टर्म के लिए एक बेस्ट बाय बना सकते हैं। सो AARTI IND अभी शॉर्ट के लिए है। शॉर्ट कब करना है? 1019 के नीचे शॉर्ट करना है। करंट मार्केट प्राइस जो क्लोजिंग प्राइस है 1025 का है। टारगेट क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं 1008 एंड 9090 का स्टॉप टारगेट मेंटेन कर सकते हैं। stop loss आपको 1030 का मेंटेन करके रखना पड़ेगा। थर्ड स्टॉक आता है guys HDFC LIFE। HDFC LIFE short है, 521 के नीचे शॉर्ट करना है, 525 का सीएमपी है। गाइस ये पर्टिकुलर अपने एक चैनल के अंदर ट्रेड कर रहा था और अपने हायर साइड का जो इसका चैनल है जो कि 525 का ही चैनल है, वहां पर हमने देखा कि पर्टिकुलर एक डोजी फॉर्म होते हुए हमें देखने को मिली है। तो जो डोजी के नीचे अगर ये कल पर्टिकुलर लेवल जाता है जो कि 521 का लेवल है, तो हम वहां पर अपनी एक शॉर्ट जनरेट कर सकते हैं। 515, 511 तक के टारगेट्स हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। जो पर्टिकुलर टारगेट्स हैं ये फिबोनाची रिट्रेसमेंट के लेवल के बेसिस पे हम लोगों ने निकाले हैं। stop loss आपको 526 का मेंटेन करके रखना पड़ेगा। हिंदुस्तान यूनिलीवर शॉर्ट करने की सलाह है। हमने देखा था कि 1900 के लेवल से एक बाउंस आया, 2200 तक गया, वहां से अब दोबारा नीचे आ रहा है। सो गाइज ये जो एक रैली आई थी, ये रैली सिर्फ वहां पर एक शॉर्ट करने के लिए थी। सो अगर आप लोग निकल गए होंगे वहां से तो आप लोगों के बेहतर होगा। तो गाइज ये पर्टिकुलर स्टॉक बहुत बेस्ट स्टॉक है लॉन्ग टर्म के लिए, तो शॉर्ट लेवल नीचे लेवल्स पे ही आप इस पर्टिकुलर स्टॉक को बाय करके चल सकते हैं।
ये पर्टिकुलर स्टॉक की अगर हम बात करें तो हमने अराउंड 1850 के आसपास बाय करा था, 1850 के आसपास बाय करा था और गाइस हम लोगों ने छब्बीस सौ रुपये में से एग्जिट करा है। गाइस उसका स्क्रीनशॉट है, वो लोग मैं आपके साथ यूट्यूब पे भी शेयर करूंगा और कल मैं अपने जो मेंबर्स हैं जो मेरे साथ पढ़ना लिखना चाहते हैं, जो स्टडी करना चाहते हैं मार्केट को, जो पचास लोग जुड़े हैं उन लोगों के साथ भी मैं मार्केट में शेयर करूंगा वो अपना स्क्रीनशॉट। Three two zero three one के नीचे शॉर्ट करना है, टू जीरो फोर एट का सी एम पी है, टारगेट two zero one eight, two zero zero nine का है। stop loss आपको टू जीरो फोर थ्री का मेंटेन करके रखना पड़ेगा। अब गाइस अगर ये कल ऊपर जाता है तो हमें ट्रेड नहीं करना है। हम पर्टिकुलर ये जब एक स्टॉक को देखते हैं चार्ट में तो हमें सिर्फ एक ही चीज ध्यान रखनी है, या बाय या सेल। हम दोनों तरीके से ट्रेड को लेकर नहीं चल सकते कि ये लेवल के ऊपर जाएगा मैं बाय करूंगा, ये लेवल के नीचे आएगा मैं शॉर्ट करूंगा। सिर्फ अगर आपको एक सिनेरियो लेकर चलोगे तो आप डेफिनेटली प्रॉफिट लेकर ही निकलोगे। Last stock Kotak Mahindra bank. Kotak Mahindra bank में भी हमने लोअर लेवल से एक रिकवरी देखी थी। रिकवरी देखने के बाद दो दिन रिकवरी आई, फिर अपने रिकवरी से नीचे गिर रहा है। तो गाइस अगर हम एक टॉप से लेके बॉटम तक, जो अपने हायर साइड से लेके बॉटम तक जो एक गिरावट आ चुकी है ये कोविड नाइन्टीन के चक्कर में, अगर वहां पर हम एक फिबोनाची रिट्रेसमेंट लगाते हैं तो जहां से इसकी रिकवरी आई है वो अराउंड two thirty six point percent का रिट्रेसमेंट लेवल है, वहां से गिरावट आ रही है, तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि लोअर लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। वन वन एट फोर के नीचे शॉर्ट करना है, one one seven four, one one six seven तक के targets हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। stop loss आपको वन वन नाइन एट का मेंटेन करके रखना पड़ेगा। हम आते हैं अब NIFTY की तरफ। तो गाइज मैंने अभी आपको बताया NIFTY पॉजिटिव भी नहीं है, नेगेटिव भी नहीं है, NIFTY एक रेंज के अंदर है। गाइज ये रेंज मैंने आपको लिख कर दे दी है nine one eight zero nine three three zero. इस रेंज के अंदर जब तक है NIFTY तब तक आपको कोई ट्रेड नहीं लेना है। ये जो रेंज आपको दे रखी है गाइस, इस रेंज में आपको कोई भी ट्रेड नहीं लेना है। ये अराउंड डेढ़ सौ रुपये की रेंज है। जब इस रेंज के ऊपर जाएगा तो एक बाय बनता है, इस रेंज के नीचे आएगा तो एक शॉर्ट बनता है। अब अब बाय कब करना है, nineteen three nine three three zero के ऊपर बाय करना है, nine three six zero, nine four one zero तक के targets हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। stop loss आपको नाइन टू फोर जीरो का लगा के चलना है। Sell below ninety one eighty, ninety one forty, eight nine nine zero तक के targets हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। गाइस ये कल intraday के targets हैं। stop loss आपको नाइन टू फोर जीरो का मेंटेन करके रखना है। जब तक ये रेंज के अंदर है, ये रेंज के अंदर आपको ट्रेड नहीं करना है गाइस, आप फंसेंगे। bank nifty की बात करें तो bank nifty में बाय और सेल दोनों में से कुछ नहीं है, सिर्फ bank nifty को शॉर्ट करना है। और शॉर्ट कब करना है गाइस, ये अराउंड नाइनटीन हंड्रेड, नाइनटीन थाउजेंड के आसपास ही क्लोज हुआ है। नाइनटीन थाउजेंड के आसपास bank nifty की क्लोजिंग हुई है, तो हमें इसे शॉर्ट करना है। पर कब करना है गाइस, ये कल अगर intraday में खुलते ही एक अप मूव दिखाता है, अगर ये पचास सौ डेढ़ सौ रुपए की अप मूव दिखाता है, उसी टाइम bank nifty को शॉर्ट करिए।
bank Nifty का ये रेंज दे रखा है, ये आप यहाँ रेंज देख सकते हैं 19,070 से लेके 19,200। इस रेंज में आपको अगर bank nifty मिलता है तो bank nifty को शॉर्ट करिए। टारगेट होगा bank nifty का 18,700 या उसके लोअर लेवल्स भी देखने को मिल सकते हैं। गाइस ये एक्सपायरी तक के targets हैं। फोर्टीन्थ मई को जो एक्सपायरी होगी, ये जो वीकली एक्सपायरी होगी इस वीक की, वहां तक के targets हैं और लोअर लेवल्स भी हम देखने को मिल सकते हैं। मुझे एक्सपेक्टेशन है कि ये 18,700 को भी ब्रेक कर सकता है। stop loss आपको मेंटेन करना है क्लोजिंग बेसिस का 19,350 का। आप देख सकते हैं कि आज मार्केट ने पर्टिकुलरली 19,780 तक की भी रैली दिखाई, वहां से एग्जैक्ट ये लोअर लेवल्स पे आके बंद हुआ है। ऑप्शन कॉल की बात करते हैं तो guys option call bank Nifty में ही है। आपको ऑप्शन बाय करना है bank nifty का फोर्टीन्थ मई का eighteen hundred and eighteen thousand eight hundred का पुट बाय करना है, जो कि अभी ट्रेड कर रहा है एट थ्री सिक्सटी पे, थ्री सिक्सटी भी ट्रेड कर रहा है गाइस। अगर हम देखते हैं कि कल ऊपर की तरफ खुलता है तो अराउंड थ्री ट्वेंटी के आसपास आ जाएगा या थ्री ट्वेंटी से लोअर भी नीचे भी जा सकता है। सो गाइस आपको थ्री सिक्सटी पे बाय नहीं करना, उसके नीचे आपको जितना मिलता है आप उतना बाय करिए। जितना bank nifty हम देखते हैं कि कल ऊपर खुलेगा उस हिसाब से आपको लगता है कि उस रेंज के आसपास आप, आपको लगता है ये पर्टिकुलर रेंज है, इस रेंज के आस अंदर आपको मिलता है bank nifty और उस हिसाब से ये जो भी लेवल पे ट्रेड कर रहा होगा bank nifty का ये जो पुट ऑप्शन है eighteen hundred, eighteen thousand eight hundred का, आप बाय करके चल सकते हैं। मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि टारगेट 440, 480 तक के देखने को मिल सकते हैं। गाइस stop loss आप देख सकते हैं कि 270 का आपको मेंटेन करके रखना पड़ेगा। टेक महिंद्रा की हमने बात करी थी, टेक महिंद्रा पे हमने पर्टिकुलर एक दिन के अंदर ही 12,000 मिल गए थे, तो वहां पर हम अपनी पोजीशंस को बुक कर चुके थे। ये पर्टिकुलर स्टॉक है, ये आपके लॉट के ऊपर डिपेंड करेगा, पर्टिकुलरली 20 का लॉट होता है तो हम एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं कि यहाँ पर आपको 10,000 रुपये तो नहीं मिलेगा कि अगर आप एक लॉट भी बाय करके चल सकते हैं, तो आप उस डिपेंडेंटली ही आप अपने लॉट में ध्यान दीजिएगा। सो गाइस इसी के साथ मैं वीडियो को वाइंड अप करता हूँ। कोई भी अगर आप लोगों ने जो फॉर्म फिल करे हैं उसको इन्फॉर्मेशन चाहिए, जो भी आपको डाउट्स हैं, तो आप व्हाट्सएप के थ्रू आपको नंबर दे रखा है आपके मेल पे, वहाँ पर आप मुझे पर्सनली पहले मेल करें। अगर आपको मेल नहीं करना आ पा रहा तो गाइस आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, मैं फ़ोन अटेंड नहीं करूँगा, मैं सिर्फ व्हाट्सएप के थ्रू ही आप लोगों को बात करूँगा। और गाइस जिन लोगों ने फॉर्म फिल नहीं करा है उन लोगों के लिए वो फॉर्म बंद हो चुके हैं। अगर आप फिल अभी भी करेंगे तो हम आप लोगों को उस लाइव सेशन पे ज्वाइन नहीं कर सकते। गाइस उसके बाद भी हम नेक्स्ट लाइव सेशन पे जाएंगे तो फिर आप दोबारा फॉर्म फिल ओपन हो जाएंगे, तब हम आप लोगों को यूट्यूब के थ्रू ही बता देंगे। सो गाइस अभी तक अगर आप लोगों ने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब करें। यहाँ पर आपको ऑप्शन आ रहा होगा यूट्यूब के सब्सक्राइब का, यहाँ पर दबा के अब यहाँ पर आपको बेल आइकन दिख जाएगा, बेल आइकन को भी ज़रूर दबाइएगा कि जैसी मेरी वीडियो अपलोड हो सबसे पहले आप अपने यूट्यूब पे देख पाएँ।
गाइस लाइक करिए वीडियो को अगर वीडियो पसंद आई होगी तो। अगर आपको प्रीवियस वीडियोस के भी थ्रू कुछ अगर आप लोगों ने ट्रेड करा है और अगर आपको फ़ायदा मिला हो तो भी आप लाइक ज़रूर करिए, कमेंट सेक्शन में हमें बताइए अगर आपको कोई भी डाउट्स हैं या अगर आप कुछ चीज़ समझना चाहते हैं। सो गाइस इसी के साथ मैं shivansh bhasin वीडियो को वाइंड अप करता हूँ। मिलता हूँ आपसे कल अगली वीडियो के साथ। Signing off.